हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं सुरजीत सिंह। दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे 709 injector है जो हमारा लीलैंड में बी एस फोर में, उसकी MEASUREMENT टूल के साथ प्रॉपर कैसे करें जिससे आपको गाड़ी में प्रॉब्लम ना आए, और कौन सी सिम से कौन सा तेल कम होता है वो भी बताएंगे। तो वीडियो के एंड तक बने रहें। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें। और इसमें किस जो इसका MEASUREMENT होता है कितना होता है, कि कौन से एम एम की सिम होती है इसमें, और कौन सी सिम से कौन सा तेल कम होता है, आइडल का, एल एल का, पायलट का, फुल लोड का, ई एम का, वो कैसे कम या ज़्यादा करें वो सब बताएंगे। तो वीडियो के एंड तक बने रहें। और इसको कितना टॉर्क लगाना है, क्या करना है वो भी बताएंगे आपको पूरा, कौन सा इसमें पार्ट सेट लगता है और कौन से कौन से टूल यूज़ होते हैं। तो हमारे पास ये injector आया था, इसमें जो प्रॉब्लम आ रही थी कि ग्यारह जीरो चार कोड आ रहा था गाड़ी में और गाड़ी की पिकअप बहुत कम थी। तो injector आते हमारे पास, हमने इसको मशीन पे लगाया और चेक किया तो इसकी जो बैक लीकेज है वो बहुत ज़्यादा आ रही थी, जिसकी वजह में वजह से गाड़ी में प्रॉब्लम आ रही थी। तो हमने इसको मशीन पे लगाया और इसको पूरा ए टू जेड वीडियो में बताएंगे इसकी प्रॉपर MEASUREMENT कैसे करें कि आपको प्रॉब्लम ना आए। आपके पास चाहे कोई भी मशीन है, बोश की है या लोकल कोई भी मशीन है आपके पास, तो आपका अगर MEASUREMENT ठीक रहेगा तो आपका injector भी बिल्कुल ओके रहेगा, तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो दो-, दोस्तों देखो वीडियो में इसकी जो रिटर्न है बहुत ज़्यादा आ रही है, जिसकी वजह से गाड़ी में प्रॉब्लम आ रही है। पी ग्यारह जीरो चार का कोड आ रहा है और गाड़ी की पिकअप मर जाती है लाइट आने से। तो इसको हम पूरा प्रॉपर बोश टूल से MEASUREMENT करेंगे। अग-, अ-, अगर आप MEASUREMENT ओके कर रहे हो तो आप किसी भी मशीन पे तो आप किसी भी मशीन पे injector को रिपेयर कर सकते हो। तो देखिए injector की रिटर्न बहुत ज़्यादा है, तो injector को खोल के डिसमेंटल करते हैं और उसके पार्ट चेंज करेंगे और इसकी पूरी MEASUREMENT करेंगे बोश के तरीके से बिल्कुल। तो वीडियो के एंड तक बने रहें। तो injector को मशीन से उतार के इसको डिसमेंटल करते हैं और इसका पार्ट जो है चेंज करते हैं और MEASUREMENT के साथ इसको रिपेयर करेंगे। तो दोस्तों ये injector हम जो है इसको डिसमेंटल करते हैं। तो, तो दोस्तों जो प-, पहला मैग्नेट असेंबली खोलते हैं इसको और पार्ट सेट चेंज करते हैं, तो ये स्टेज 2 में आता है। और स्टेज 1 में इसकी नोज़ल का डिसमेंटल आता है, टॉर्क से टाइट करना। जो स्टेज 3 में आता है इसकी MEASUREMENT आती है। तो कई, कई लोगों को ये पता नहीं होएगा कि 1 2 में क्या होता है, 3 में क्या आता है, तो उसके लिए बता दें कंट्रोल सेट चेंज करना और पार्ट सेट चेंज करना इसका स्टेज 2 में आता है, टॉर्क से साथ टाइट करना पूरा। और नोजल डिसमेंटल करना, असेंबल करना स्टेज 1 में आता है। और इसकी पूरी सिम की MEASUREMENT करना और स्टेज 3 में आता है। तो हमने इसका मैग्नेट असेंबली खोला है injector का। ये लीलैंड का injector है, बी एस फोर जीरो चार सौ पैंतालीस एक सौ दस सेवन जीरो नाइन injector है ये। और इसमें कौन सा पार्ट डलता है वो भी बताएंगे। तो इसमें जो है स्प्रिंग है एक और वॉशल है और हमारी मैग्नेट असेंबली है। ये दो पार्ट होते हैं मैग्नेट असेंबली में। उसके ऊपर जो है आर्मेचर फैन है, आर्मेचर स्प्रिंग है, आर्मेचर लॉक है। तो उसमें ये पार्ट होते हैं।
और कौन सी सिम से कौन सा तेल कम होएगा ज़्यादा होएगा उसके बारे में बताएंगे, तो वीडियो के एंड तक बने रहें। तो हमारा ये लॉक है और ये स्प्रिंग वगैरह है इसका। ये हमारा आर्मेचर है, उसके अंदर एक वॉशल होती है जिसको एयर गैप वॉशल बोलते हैं। तो हम इसको जो खोलेंगे, जो हमारे रिलेटिंग नट है उसको खोलेंगे। खोला आप जैसे मर्जी सकते हो, पर जब आपने टाइट करना है इसको तो हम टॉर्क लगा के करेंगे प्रॉपर। अगर दोस्तों हम ऐसे ही हाथ से टाइट करते हैं तो तब भी प्रॉब्लम आती है कि कोई ज़्यादा टाइट हो जाता है और कोई कम टाइट होता है, तो उसके वजह से भी गाड़ी में प्रॉब्लम आती है। तो हमारे आर्मेचर है, वॉल गाइड है और वॉल वॉल है, ये हमने डिसमेंटल कर लिया इसको। ये हमारा आर्मेचर है, उसकी एयर गैप शिम है जिससे हम तेल को है डिलीवरी जो है कम या ज़्यादा करते हैं। तो दोस्तों हमने आर्मेचर वगैरह इसका खोल लिया है। अब इसकी जो है नोज़ल उसको खोलते हैं। और ये वॉल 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 है इसका 1.5 सेरामिक बॉल है इसका जो उसमें डलता है। कौन से injector में कौन सी वॉल डलती है उसके बारे में बताएंगे, तो वीडियो के एंड तक बने रहें। इसका प्रॉपर चार्ट मैं आपको दे दूंगा, उसके लिए आप हमें इंस्टाग्राम पे या फेसबुक पे मैसेज कर सकते हो। अगर आपको किसी भी चीज़ का चार्ट चाहिए, कौन सी सिम से कौन सा तेल एडजस्टमेंट होता है और किस injector में कौन सी वॉल वगैरह लगती है, तो उसका आपको मैं सब कुछ दे दूंगा। उसके लिए आप हमें इंस्टाग्राम या फेसबुक पे फॉलो कर सकते हो, मैसेज कर सकते हो, आपको हर तरह का चार्ट मिल जाएगा। तो इसके हम नोज़ल को खोलते हैं और नोज़ल को अल्ट्रासोनिक करेंगे इसकी को। ये हमारा नोज़ल कैप है, ये हमारी नोज़ल है, इसको हम अल्ट्रासोनिक कर लेते हैं। उसके बाद इसको असेंबल करेंगे, फिट करेंगे। हमारी नोज़ल है ये, और जिसका पार्ट वगैरह है सारे उसको धो के अच्छे से फिर इसकी असेंबलिंग करेंगे। रिलेटिंग पिन वगैरह और गाइड बुश है, और इसके अंदर स्प्रिंग होता है, एक वॉशल होती है इसके अंदर। तो हम इसको खोल लेते हैं। और दोस्तों जो इसका बाल पिस्टन निकालना है, जैसे आप जो भी आपका टूल आप उससे ही कर सकते हो। तो हमारे पास प्रॉपर टूल है तो हम उससे ही निकालेंगे। आप इसको कहीं जो लोग ठोक के भी निकाल सकते हैं, तो हमारे पास तो टूल है, हम ठोक के नहीं निकालेंगे। उसके लिए हमारे पास प्रॉपर टूल है कि बाल पिस्टन को कैसे निकालना बाहर। तो उसके लिए ये टूल है, जैसे हम इसको बॉडी पे टाइट करेंगे तो बाल पिस्टन हमारा अपने आप बाहर आता रहेगा और इससे एडजस्टमेंट हो जाएगी इसकी स्क्रू से। अगर हमारा बाल पिस्टन आए तो ऊपर से स्क्रू को आप टाइट कर सकते हो, तो हमारा बाल पिस्टन जो अपने आप बाहर आ जाएगा। तो जैसे जैसे हम इसको टाइट करते रहेंगे तो जो बाल पिस्टन है वो बाहर आ जाएगा अपने आप।
तो दोस्तों देखिए जो बाल पिस्टन है इसका वो बाहर आ गया है। इसका जो बाल पिस्टन है, बाल सेट है, ये ख़राब हो गया है, जिसकी वजह से इसमें बैक लीकेज आ रही है। देखिए इसकी जो ऊपर से जैसे हमारा एलिमेंट ख़राब होता है ऐसे ही ख़राब होता है, और पार्ट सेट था जो वो भी इसका बाहर बाहर आ गया है। और हम इसको अच्छी तरह वॉश वगैरह कर लेते हैं, साफ वगैरह करके इसको फिर असेंबल करेंगे injector को। तो हमारी ये बॉडी है, हमने injector पूरा डिसमेंटल कर दिया है। अब इसको अच्छे से वॉश करके साफ़ करके तो इसको असेंबल करेंगे। तो वीडियो के एंड तक बने रहे। और दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, कमेंट करें, और जो चैनल पे नहीं है चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाएं ताकि जो वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो दोस्तों इसमें एक किट लगती है F zero zero Z C nine eight zero three eight, इसमें एक किट लगती है। किट में नोजल और कंट्रोल वाल और पार्ट्स जो है इसके वो तीनों चीज़ इसमें होती हैं। तो फिलहाल हम पार्ट सेट ही चेंज करेंगे इसका, और इसके अंदर जो इसका पार्ट है ये रिंग वगैरह वो भी चेंज करेंगे, जो कंट्रोल वाल के साथ ही आते हैं जब हम नया डालते हैं। उसके लिए इसको फिट करने के लिए हमारे पास टूल है बॉश का, तो हम उससे ही बिठाएंगे। तो अपनी जगह में बैठेगा जाके जहाँ पे ये प्रॉपर है, क्योंकि बॉश ने जो टूल दिए हैं वो प्रॉपर measurement करके दिए हैं। जो हमारा पार्ट सेट बैठेगा तो प्रॉपर अपनी जगह पे जाके बैठेगा, ना ऊपर होएगा ना नीचे होएगा। तो आपका जो भी टूल है आप बिठा सकते हैं, इससे कोई इश्यू नहीं आएगा। तो हम इसको टाइट कर लेते हैं और पीछे पुश करेंगे तो अपनी जगह में जाके बैठ जाएगा ये प्रॉपर। बैठाने के बाद इसको जो टूल है इसको लूज़ करके निकाल लें बाहर, और जो आप देखोगे जिसका पार्ट सेट है अपनी जगह में जाके बैठ गया है, देखिए। उसके बाद हम इसको इसके अंदर बाल पिस्टन है जो हमारा वो बैठाएंगे। उससे पहले हम आगे नोजल की साइड एक टूल लगा लेंगे। उससे ये होएगा जब हम इसमें कंट्रोल वाल जो है हमारा बैठाएंगे तो प्रॉपर अपनी जगह में बैठेगा, ज़्यादा आगे नहीं आएगा ना ज़्यादा पीछे रहेगा। तो इसलिए लगाते हैं ये टूल कि जो इसका बाल पिस्टन है अपनी जगह पे रहे, तो अब आगे ना जाए ज़्यादा। तो उसके लिए हम जो हमारा बाल पिस्टन है इसको बिठा लेते हैं। इसको बिठाने के बाद जो हम इसको आगे बिठाएंगे, इसका टूल है हमारे पास बॉश का, इसको लगाने के बाद ऊपर से इसको पुश कर देंगे और जो हमारा कंट्रोल वाल है अपनी जगह में फिट हो जाएगा। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप आराम से बिठाना है कि ठोक के बिठाना है। अगर आप ठोक के बिठा रहे हैं तो आगे कुछ लगा लें जैसा टूल होता है, क्योंकि अगर हम ऐसे ठोक के बिठाएंगे आगे कुछ नहीं होगा तो कंट्रोल वाल जो आगे चला जाता है थोड़ा, उसमें भी रीडिंग में प्रॉपर नहीं आती है, दिक्कत आती है फिर। तो हमारा जो बाल से पिस्टन है वो अपनी जगह में बैठ गया है। दोस्तों इसके बाद अब जो इसकी measurement है अब स्टार्ट होती है। तो मैं जो ओवर स्ट्रोक है इसका वो सेट करना सबसे पहले। इसके लिए जो इसका आर्मेचर है इसको बाहर ही असेंबल कर लेना है, जैसे वीडियो में दिखाया गया ऐसे बाहर इसको असेंबल कर लें आप, स्प्रिंग वगैरह लगा के, आर्मेचर फैन लगा के और लॉक लगा के इसको फिट कर लें।
फिट करने के बाद इसको आप बॉडी में बैठाएंगे और इसकी जो वॉशल है, लिफ्टिंग वॉशल है, उसको injector में डालेंगे। और हमने वाल जो है इसका वॉल वॉल है, वॉल गाइड है, वो नहीं बैठाना, सिर्फ वाशल वाशल रखनी है अंदर। हमने वाशल अंदर डाली बॉडी में और जो इसकी स्टोक है उसको भी हम रख लेंगे अंदर ही, ऐसे बिठा लेंगे। और जिससे हम दोस्तों इसकी प्ले चेक करते हैं कि injector में कितनी लिफ्ट है, कितनी प्ले है, तो उससे ही, उसी टूल से हम इसका जो ओवर स्ट्रोक है वो चेक करेंगे कि कितना आ रहा है। तो उसके लिए हम इसको टाइट कर देंगे। दोस्तों याद रखें इसके अंदर में हमने जो गोली होती है, वॉल वॉल होता है, वॉल गाइड होता है, वो नहीं डाला, सिर्फ इसमें लिफ्टिंग वॉशल डाली है और पूरा आर्मेचर कंप्लीट करके डाला है। उसको जीरो सेट कर लेंगे। या देखिए हमने इसको जीरो सेट कर लिया है। उसके हम देखेंगे स्ट्रोक है जो कितनी आ रही है। जो CRI2-16 के injector होते हैं उसकी ला-, बार लिफ्ट 16 होती है, 60 होती है। दोस्तों ये कम आ रही है, 50 के आसपास आ रही है। और हमने इसको यहाँ पे 60 रखना है, एक दो पॉइंट ऊपर नीचे हो जाता है और हमें इसको 60 ही रखना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे वो बताते हैं आपको। ये कम आ रही है हमारी, इसको हमने 60 करना है, तो इसको खोलेंगे और जो हमारा लॉक है इसको हमने खोल दिया है, इसका जो लॉक है लॉक निकालेंगे, जिसका ये लॉक है इसको बाहर निकालेंगे। तो लॉक हमने बाहर निकाल लिया है। तो ये जो लॉक है इसको हम पतला करेंगे। अगर आपके पास दूसरे साइज के हैं तो आप चेंज करें, अगर आपके पास नहीं है तो आप इसको फेस भी कर सकते हैं। अगर आपका ज-, कम आ रहा है तो आप इसको फेस भी करके लगा सकते हैं। तो हमारे पास और काफ़ी रखे हैं तो हम दूसरा ही डालेंगे। अगर आपके पास इस साइज़ का नहीं है तो आप पतला करके इसको फेस करके भी लगा सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो हम इसका साइज देख लेते हैं, जो साइज हमारा आया है तो बारह वन पॉइंट टू सिक्स के आसपास आ रहा है। देखिए जितना हमने प्ले बढ़ानी है इसकी उतना ही हम कम करेंगे जो हमारा लॉक है। तो हम दूसरा लॉक देखते हैं और चेक करते हैं कि जिसमें आएगा कौन सा आएगा। तो आप इस तरीके से चेक करके इसकी स्टॉक है जो उसको चेक कर सकते हो, कम या ज़्यादा कर सकते हो। और ज़्यादा करनी है तो लोग पतला करेंगे, अगर कम करनी है तो लोग को मोटा करेंगे। तो आप इस तरीके से चेक कर सकते हो। तो देखिए जो हमारा आ रहा है 8-10 पॉइंट के नीचे आ गया जो पहले था हमारा। तो इससे हम लगाते हैं तो हमारी जो ओवर स्ट्रोक है ओके आएगी बिल्कुल। तो मैं लगा के दोबारा चेक करेंगे कि हमारी जो स्ट्रोक है कितनी आ रही है। लो को अच्छी तरह लगा लें पहले। लगाने के बाद इसको हम वही टूल लगाएंगे जो हमने पहले लगाया था। और दोस्तों टूल लगाते समय ध्यान रखें जो इसका नीचे का measurement है वो कई बार उल्टा हो जाता है, नीचे उतरता है, आर्मेचर से साइड में हो जाता है, तो उसका बात का ध्यान रखें। जो ये अंदर ये प्रॉपर बैठना चाहिए ऊपर, इस बात का ध्यान रखें। उसके बाद हम चेक करेंगे जीरो सेट करके, पहले जीरो सेट कर लेते हैं।
देखिए मैंने इसको जीरो सेट किया और इसकी जो ओवरस्ट्रोक है वो चेक करते हैं कितनी आ रही है। देखिए बिल्कुल साठ आ रही है, जो ओके है बिल्कुल। एक दो पॉइंट ऊपर नीचे चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। देखिए अठवंजा साठ के आसपास आ रही है, जो प्रॉपर है, ओके है। तो इस तरीके से आप इसकी एडजस्टमेंट कर सकते हैं, लो को पतला या मोटा करके। अगर आपने कम करनी है तो लोक से ओवरस्ट्रोक जो है आप सेट कर सकते हो। कम करने के लिए लोक को मोटा करें और ज़्यादा करने के लिए लोक को पतला करें। तो ये हमारा ओके हो गया, सेट हो गया है। तो हम आर्मेचर को डिसमेंटल कर देते हैं और उसके बाद दोस्तों हम इसका आर्मेचर फिट करते हैं, वॉल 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 डाल के और वॉल गाइड डाल के। इसके अंदर वॉल वॉल है और वॉल गाइड है। जो वॉल वॉल है वन पॉइंट फाइव सेरामिक बॉल है दोस्तों, इसके अंदर ब्लैक कलर की, वो डालेंगे। ये डालने के बाद जो उसकी लिफ्टिंग वॉशल है छोटे वाली, वो डालेंगे। ये लिफ्टिंग वॉशल है, ये डालेंगे और इसका आर्मेचर है उस, उसको फिट कर देंगे इसके अंदर। और दोस्तों इसका जो रिलेटिंग नट है उसको कितना टाइट करना है वो भी बताएंगे, चार्ट के हिसाब से करेंगे बिल्कुल। ऐसे नहीं किसी ने बोल दिया कि टॉर्क से टाइट करो तो ऐसे ही कर देंगे। तो भाई जो भी आप बताओ, किसी को लोगों को बताओ कि टॉर्क से टाइट करना है तो साथ में ये बताया करो कि कितना टॉर्क लगाना है। ऐसे तो हर कोई बता देगा कि टॉर्क से टाइट करो और सबको पता ही है, समझदार है सब कि टॉर्क से टाइट करना है, पर यह भी पता होना चाहिए कितना टॉर्क लगाना है। और दोस्तों इसमें थोड़ी हमें जो लिफ्ट है कम लग रही थी तो हम शिम को थोड़ा मोटा डालेंगे, जिससे हमारी जो प्ले है, लिफ्टिंग है, बार लिफ्ट है, ओके आए। तो इस शिम को हम थोड़ा मोटा करते हैं। तो मैंने हाथ से चेक किया तो हमें कम लग रही थी, तो हम जो वॉशल है इसको थोड़ा मोटा डालेंगे। पहले इसको चेक कर लेते हैं वाशल कितने एम एम की है, कितने साइज़ की वाशल है। और दोस्तों वाशल को चेक करने का दो तीन तरीके हैं कि आप किस तरीके से इसको चेक कर सकते हो। तो पहला तरीका तो हमारे पास ये वर्नियर है, इससे चेक कर सकते हैं। इसमें चार डिजिट बताएगा आपको, चार डिजिट में आएगा इसका जो है। दूसरा ये वर्नियर कैलिपर है, इससे भी आप चेक कर सकते हो। इसमें पर आपको तीन डिजिट आएंगे, आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हो कि इसमें इसमें कितना कितने एम एम की हमारी वॉशल है, कितने उसकी वॉशल है हमारी। और तीसरा तरीका दोस्तों, हमारे पास ये गेज है, बॉश का टूल है, इससे भी आप वाशल का मेजरमेंट कर सकते हो कि हमारी वाशल का साइज क्या है। तो उसके लिए आपको पहले जीरो सेट कर लेना है। जीरो सेट करने के बाद आपके पास प्लेन जगह होनी चाहिए और उसके ऊपर आपको जीरो सेट कर ले पहले गेज की। और जीरो सेट करने के बाद वॉशल है जो यहाँ पे रख के ऐसे इस तरीके से, और उससे टूल से इसको दबा के चेक कर सकते हो कि हमारा जो वॉशल है उसका साइज क्या है। तो दोस्तों देखिए बारह छब्बीस जो हमारा बाशल का साइज आ रहा है वही साइज इसमें आया था। तो आप किसी भी तरीके से वॉशल को चेक कर सकते हो, मोटाई इसकी कितने साइज की वाशल है हमारी। तो आपका किसी भी तरह का कोई टूल हो उससे आप चेक कर सकते हो। तो हम इस वाशल को थोड़ा मोटा डालते हैं और जो हमारी वाल लिफ्ट है वो चेक कर लेते हैं कि कितनी आ रही है।
तो अब इसको मोटा करेंगे, थोड़ा वाशल को मोटी डालेंगे। तो हमारे पास किट है पूरी प्रॉपर। तो हम इसको वाशल का साइज देखते हैं जो इससे मोटा हो थोड़ा। तो हम इससे वाशल हम देखते हैं इसका मोटा साइज वाशल का, तो इसमें हम थोड़ा मोटा वाशल डालेंगे। तो हम वाशल का साइज देख लेते हैं जिस साइज की हमने वाशल डालनी है। तो वाशल का साइज देख लेते हैं एक एक करके। दोस्तों आप अलग भी रख सकते हो, पर हमारे पास काम ही इतना होता है कि इतना टाइम नहीं होता कि वाशल का साइज हम ऐसे ही देख के डालते हैं वाशल को। अपने अपने तरीके हैं, कोई कैसे करता है कोई कैसे करता है। तो हमने इस वाशल का साइज है जो बढ़ा लिया है। एक बार लगा के चेक करते हैं कि हमारी जो वाल लिफ्ट है वो कितनी आ रही है। हमने बाल वाल इसके अंदर डाल रखे हैं और वाल लिफ्ट जो वाशल थी वो भी डाली और आर्मेचर फिट करेंगे और जिसकी वाल लिफ्ट है दोबारा चेक करेंगे कि कितनी आ रही है। तो स्क्रू को हमने टाइट किया है और हाथ से चेक कर लें एक बार, अगर वॉल हमारी जो बॉल वॉल है वो अंदर टेढ़ा हो जाएगा तब ये टूट सकता है और इसमें जो है प्ले नहीं शो करेगा, इस बात का ध्यान रखें। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा टॉर्क है जो वो देख लेते हैं, 65 के आसपास हमारा टॉर्क है। वैसे तो ये डिग्री में टाइट होता है, वो अगली वीडियो में बताएंगे कितनी डिग्री पे टाइट करना है, कितनी डिग्री लूज़ करना है। तो फिलहाल के लिए क्यों आपके पास प्रॉपर टूल नहीं होएगा तो फिलहाल ऐसे ही बनाते हैं। तो अगली वीडियो में प्रॉपर टूल के साथ बनाएंगे कि इसको कितना डिग्री टाइट करके कितना डिग्री लूज़ करना है। तो हम हमारा जो है टॉर्क रेंच उसको सेट कर लेते हैं 65 न्यूटन मीटर पे। आपको किसी भी चीज़ का कोई चार्ट चाहिए तो आप हमें फेसबुक या इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हो, आप हमसे चार्ट ले सकते हो, नो प्रॉब्लम। कोई लोग हैं जो पैसे हज़ार हज़ार रुपये मांगते हैं चार्ट का, तो ऐसा कुछ नहीं है। आप एफ ओ सी में बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट में आप हमसे चार्ट ले सकते हो, कोई इशू नहीं है। उसके लिए आप हमें इंस्टाग्राम या फेसबुक पे फॉलो करो, मैसेज करो। तो दोस्तों हमने रिलेटिंग नट को टाइट कर लिया टॉर्क लगा के, तो हमारा ये टॉर्क है जो लग गया है बिल्कुल। उसकी जो वाल लिफ्ट है वो चेक कर लेते हैं कि जो हमारी वाल लिफ्ट है वो कितनी आ रही है। वाल लिफ्ट चेक करते हैं, जो उसका स्प्रिंग वगैरह आर्मेचर फैन और लोगो डाल के इसकी वाल लिफ्ट चेक करते हैं कि कितनी आ रही है। ये हमारा लॉक है, इसको लगा लेते हैं। अब यहाँ पे गेज लगा के जिससे हमने ओवरस्ट्रोक चेक किया था उसी गेज से अब इसकी वाल लिफ्ट है वो चेक करेंगे कि कितनी आनी आनी चाहिए और कितनी आ रही है। दोस्तों जो हमारी वाल लिफ्ट है वो 40 minus plus zero, zero point two के आसपास आनी, अठत्तीस या बयालीस के आसपास आनी चाहिए। अठत्तीस हो तो भी चलेगा, बयालीस हो तो भी चलेगा, पर हम सेंटर में रखेंगे इसको, 40 के आसपास ही रखेंगे, तो उससे जो हमारी रीडिंग है बिल्कुल ओके आएगी, सेंटर में रहेगी, उसको चेंज करने का कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो दोस्तों हमारी वाल लिफ्ट है जो 50 के आसपास आ रही है, तो हम इसको कम करेंगे। इसके लिए जो हमारी शिम है उसको पतला करेंगे हम।
जो हमने शिम को मोटा किया था पहले, उसको थोड़ा पतला करते हैं। इसको खोल लेते हैं दोबारा। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर बताना, और किसी टॉपिक का कोई वीडियो बनाना हो तो हमें कमेंट करके बताइएगा, उसी टॉपिक का हम वीडियो बनाएंगे। और हमसे जुड़ने के लिए आप हमें इंस्टाग्राम फेसबुक पे फॉलो कर सकते हो, उसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखे हैं, आप वहाँ जाके हमें फॉलो मैसेज कर सकते हो, फॉलो कर सकते हो। तो दोस्तों हमने आर्मेचर को है जो दोबारा डिसमेंटल कर लिया है और इस वाशल को है दोबारा थोड़ा पतला करेंगे और जो साइज देख लेते हैं उसके हिसाब से वाशल को फिर पतला करेंगे। तो हमारा ये साइज आ रहा है वाशल का, तो हमने 10 पॉइंट का कम करना है, तो हमारे पास 60 के आसपास जो हमारी आ रहे हैं इसको हम 50 के आसपास रखेंगे, 50 के आसपास रखेंगे जो हमारा है पैंट के आसपास आ रहे हैं, तो 50-55 के आसपास रखेंगे तो हमारा जो है बार लिफ्ट बिल्कुल ओके आएगी। तो हम ऐसे चेक करके जो हमारी साइज होएगा वाशर का वो देख लेते हैं और फिर डाल के दोबारा इसकी वाल लिफ्ट चेक करेंगे। तो दोस्तों हमारा साइज में आ रहा है बिल्कुल। तो हमें ये डाल के देखते हैं इसमें कि हमारी जो वाल लिफ्ट है ओके आती है कि नहीं। उसी तरीके से आपको दोबारा फिट कर लेना है, दोबारा ऐसी टॉर्क लगाना है। दोस्तों आप injector को चाहे जितनी, जितनी बार खोल लो, पर आपने टॉर्क के साथ ही टाइट करना है हमेशा। ऐसे नहीं आपने एक बार टॉर्क लगवा दिया, उसके बाद लूज कोई दिक्कत आई आपने लूज किया खोल लिया, उसके बाद ऐसे ही टाइट कर दिया, तो आप टॉर्क के साथ ही टाइट करें। तो हमें प्ले जो ओके लग रही है उसके बाद हम फिट करते हैं इसको, टॉर्क लगा के टाइट करते हैं। वही टॉर्क हमने दोबारा लगा लेना है और अच्छे से टाइट कर देना है इसको। चार्ट के हिसाब से टॉर्क लगाएंगे 65 न्यूटन मीटर का। हमने इसको टॉर्क लगा के टाइट कर लिया है, तो हमारा ये टॉर्क लग गया इसमें। और पूरा आर्मेचर को फिट करके उसके बाद इसका जो वाल लिफ्ट है दोबारा चेक करेंगे कि ओके आया कि नहीं। और जिसकी प्रॉपर measurement है वो आगे आएगी वीडियो में, तो वीडियो के एंड तक बने रहें। ये मैंने दोबारा गेज लगाई है इसमें, उसको जीरो सेट करके इसकी वाल लिफ्ट है वो चेक करेंगे। तो दोस्तों देखिए 40 के आसपास हमारी जो वाल लिफ्ट आ रही है प्रॉपर 41 40 के आसपास, जो बिल्कुल ओके है। ये तो हमारा हो गया वाल लिफ्ट। उसके बाद जो इसकी measurement है एयर गैप measurement सेटिंग वो करेंगे। उसके लिए क्या करना है आपको वो बता देते हैं। ये हमारा पूरा कंप्लीट हो गया है, इसको हमें डिसमेंटल नहीं करना है। इसके लिए हमारे पास दूसरी गेज है, तो उससे हम इसकी ये हमें बाशा डाल लेनी है, इसके याद रखें ये बाशा हमने अंदर डाल लेनी है injector के, और ये जो इसका कैप है वो लगा लेना है, लो कैप।
उसके बाद हमें क्या करना है, तो हमारे पास एक गेज है, इसको आपको पहले जीरो सेट कर लेना है। इससे MEASUREMENT करेंगे कि हमारे पास जो हमारा एयर गैप है कितना आना चाहिए, कितना आ रहा है। तो सबसे पहले आपको इसको जीरो सेट कर लेना है। तो दोस्तों इस बात का ध्यान रखें, डिजिटल गेज है तो इसमें थोड़ा वाइब्रेशन आता रहता है, तो आराम से लगाएं, आराम से सेट करें। हमने इसको जीरो सेट कर लिया है। जो सेंसर, सेंसर की इसकी गैप है, सेंसर का डूंगाई है, उसको चेक कर लेते हैं कितनी आ रही है। तो आप एक दो बार लगा के चेक करें, थोड़ा वाइब्रेशन आता रहता है डिजिटल गेज में, तो आप प्रॉपर जीरो जीरो सेट करके उसके बाद ही चेक करें जो इसका MEASUREMENT है। तो ये पचपन बारह के आसपास हमारा सेंसर का आ रहा है, तो हम इसको नोट कर लेते हैं। तो हमने ये नोट कर लिया है पाँच पॉइंट पाँच वन टू के आसपास जो हमारा सेंसर का आया, नोट कर लेंगे सेंसर का हमारा ये गैप है। तो ऐसे ही हम बॉडी का चेक करेंगे, जो हमारी injector बॉडी है उसका कितना आ रहा है। इसको पहले जीरो सेट कर लेंगे दोबारा, और injector में लगा के कंप्लीट करके injector को वाशर वगैरह डाल के अंदर जीरो सेट करने के बाद दोबारा चेक करेंगे कि जो हमारा MEASUREMENT आ रहा है कितना आ रहा है। तो ऐसे एक बार हमने चेक कर लिया, दोबारा एक बारी चेक करेंगे दोबारा से, क्योंकि डिजिटल गेज है थोड़ा वाइब्रेशन आता रहता है। तो जीरो सेट कर लिया हमने, हमने जीरो सेट किया और दोबारा देखेंगे एक बार फिर। अब तिरवंजा पचानवे बता रहा है, तो एक बार और देखेंगे। जीरो सेट किया दोबारा, तो देखिए दोस्तों हमारा जो आ रहा है एयर गैप ये इतना आ रहा है, और इसको हम नोट करके नोट कर लेते हैं। जो हमारा जो भी रिजल्ट आया हमारा वो देखते हैं, सतानवे अठानवे के आसपास आया है, तो इसको माइनस कर लेते हैं एक दूसरे से और देखते हैं क्या आया है। तो हमारा एक सौ पंद्रह के आसपास आया है, देखिए एक सौ पंद्रह के आसपास पास आया हमारा। जो हमने रखना है सत्तर के आसपास रखना है, सत्तर माइनस प्लस पाँच, पचहत्तर या पैंठ रखना है। अगर आप नोजल नहीं डाल रहे हो दोस्तों तो पचहत्तर के आसपास रखें। अगर नोजल पुरानी है आपकी तो पैंठ के आसपास रखें, तो आपका जो रीडिंग है बिल्कुल ओके रहेगी। तो हमारा एक सौ पंद्रह आया है, इसको कम करना है। कम करने के लिए हमें क्या करना है, जो इसकी एयर गैप वाशल है, जो बड़ी वाली वाशल है इसकी, इसको पतला करना है हमने। जो इसकी एयर गैप वाशल है ये वाली वी एल वाशल, फुल लोड वाशल भी बोल देते हैं इसको, तो इसको हम पतला करेंगे। तो पहले इसका साइज देख लेते हैं क्या साइज की वाशल है, तो उसके हिसाब से हम इसको पतला करेंगे। तो जो साइज आ रहा है हमारा एक सौ पाँच पॉइंट तीन के आसपास आ रहा है, तो हम पतला डालेंगे थोड़ा वाशल को। तो साइज चेक कर लेते हैं इसका। तो आप इस तरीके से जो इसकी एयर गैप वाशल है सेटिंग है कर सकते हो।
अपने हिसाब से चेक करने के बाद जो भी आपका सिम का साइज आए वो डाल के आपको इसे सत्तर के आसपास रखना है। सत्तर माइनस प्लस पाँच। अगर आप नोजल पुरानी डाल रहे हो तो इस बात का ध्यान रखें, नोजल पुरानी डाल रहे हो तो पैंट रखें, अगर नोजल नहीं डाल रहे हो आप पचहत्तर रखें। वैसे सत्तर के आसपास होता है, सत्तर होता है इसका जो एयर गैप होता है प्रॉपर सत्तर रहता है। बाकी जैसे जैसे हम काम करते हैं, प्रैक्टिकल करते हैं, तो उसके हिसाब से हम करना पड़ता है। तो इसको सेट कर लेते हैं दोबारा और चेक करते हैं जो हमारा एयर गैप आया कितना आएगा। तो सेंसर का दोस्तों वही रहेगा पहले वाला पाँच पॉइंट पाँच वन टू, और जो भी हमारा आया इसको हम नोट कर लेते हैं। जो हमारा अभी वो injector बॉडी का आया है ये हमने नोट कर लिया है, पैंतालीस फाइव डबल फोर फाइव आ रहा है। इसको माइनस करते हैं एक दूसरे से। तो दोस्तों दोस्तों देखिए सिक्सटी सिक्सटी सेवन के आसपास आया है, जो बिल्कुल ओके है। तो इस तरीके से आप इसको MEASUREMENT कर सकते हो। उसके बाद आपको क्या करना है, इसका जो मैग्नेट असेंबली है वो लगा देनी है। उसके बाद हम इसको नोजल का भी बताएंगे आपको, तो नोज एंड तक बने रहे वीडियो के। दोस्तों ये वाशल होती है तो सेम ही होती है, ये आता है जो इसका साइज आता है, तो इसका साइज एक बार चेक कर लें आप बस। वन पॉइंट थ्री फाइव से लेके four point one point four five five तक आता है ये, इन दोनों रीडिंग रहती है, बस इसका ध्यान रखें। वन पॉइंट थ्री फाइव से लेके वन पॉइंट फोर फाइव तक रहता है ये, दोनों जो दो वाशल है इसकी दोनों का साइज सेम ही रहता है। और कौन सी वाशल से कौन सा तेल कम ज़्यादा होता है उसके बारे में बताएंगे, उसके वीडियो के एंड तक बने रहे। और लास्ट में इसका बता दूंगा मैं, चार्ट दे दूंगा कौन सी सिम से आप कौन सा तेल कम या ज़्यादा कर सकते हो, तो लास्ट में दे रखा है मैंने, तो वीडियो के लास्ट में जरूर देखें कि कौन सी सिम से कौन सा तेल कम या ज़्यादा कर सकते हैं, कितना पतला करने से कितना तेल में डिलीवरी में फ़र्क पड़ता है। तो दोस्तों इसकी मैग्नेट असेंबली है उसको फिट कर लेते हैं, जिसका स्प्रिंग वगैरह वो लगा लेते हैं और इसको मैग्नेट असेंबली को फिट करते हैं injector में। और दोस्तों फिट करते समय इसकी जो डायरेक्शन है उसका ध्यान रखें कि कहाँ पे होएगी, नहीं गाड़ी में फिट करते समय प्रॉब्लम आएगी फिर। और इसको भी दोस्तों हमें टॉर्क से टाइट करना है, डायरेक्शन देखने के बाद टॉर्क देख ले लगाना है इसको। अगर हम हाथ से ही टाइट करेंगे बिना टॉर्क से तभी रीडिंग, रीडिंग में इसकी डिलीवरी में फ़र्क पड़ेगा। तो हमने सेट कर लिया इसको। हम इसको देखिए ये सोलह बाल नट का टॉर्क है, इसको हमने पैंतीस न्यूटन मीटर लगाना है। तो हमने इसको पैंतीस न्यूटन मीटर का टॉर्क लगा के इसको टाइट करेंगे। तो टॉर्क से दोस्तों हमारा प्रॉपर सेट होता है, ना ज़्यादा होता है ना कम होता है, इसलिए टॉर्क का इस्तेमाल होता है injector में ज़्यादातर। तो हमने हमारा जो टॉर्क है पैंतीस न्यूटन मीटर पर सेट कर लिया है। तो हम इसको टाइट कर देते हैं।
तो हमारा जो है मैग्नेट असेंबली उसको हम उसको हमने टॉर्क लगा के टाइट कर दिया अच्छे से। उसके बाद दोस्तों इसकी जो नोज़ल है उसको असेंबल करेंगे और उसको भी टॉर्क लगा के टाइट करेंगे। तो सबसे पहले इसके अंदर वॉशल आएगी, उसके बाद स्प्रिंग डालेंगे इसके अंदर। उसके बाद दोस्तों साइज देख लें कौन सा साइज है इसमें, क्रॉस बटरफ्लाई, उसके हिसाब से ही टॉर्क लगता है इसमें। ऐसे नहीं है कि हर injector में सेम टॉर्क लगेगा, तो आप चेक करके फिर ही लगाएं। चार्ट में लिखा होता है कौन से सरफेस पे कौन सा टॉर्क लगेगा। बटरफ्लाई का अलग है, क्रॉस का अलग है और प्लेन का अलग है। इस बात का ध्यान रखें, सेम टॉर्क हर injector में नहीं लगेगा, इस बात का भी ध्यान रखें। हमने स्प्रिंग डाल दी है, वाशर डाल दी है और गाइड बुश डाल दी है और रिलेटिंग पिन्नियाँ बोर्ड लगा दिए हैं। अब इसमें नोजल लगा के इसको टाइट करेंगे। ये इसकी नोज़ल है, हमने इसको अल्ट्रासोनिक कर लिया अच्छे से। इसका सरफेस भी सेम ही रहेगा जो हमारी बॉडी का होता है। इसको टाइट करके इसको भी टॉर्क लगा के टाइट करते हैं। और दोस्तों इसकी टेस्टिंग की ये जो वीडियो है उसका लिंक वीडियो को डिस्क्रिप्शन में है, आप वहाँ जाके चेक कर सकते हो। तो देखिए इसमें लिखा हुआ है पूरा कौन से सरफेस पे कौन सा टॉर्क लगेगा, तो आप उस तरीके से टॉर्क को टाइट कर सकते हो। तो लास्ट में एंड में 53 है, तो हम 53 आप 50 के सेंटर में रखें, 50 लगाएंगे इसको टॉर्क का जो। उसके लिए गोटी वगैरह हमारे पास टोल ओरिजिनल बॉश का, वो सेम टाइट करेंगे। बाकी दोस्तों ये डिग्री पे टाइट होता है, कितने डिग्री लूज़ करना है, कितने डिग्री टाइट करना, तो उसके लिए प्रॉपर वीडियो हम अलग से बनाएंगे तो वीडियो लंबा हो जाएगा, इसलिए अगली वीडियो में बताएंगे उसके बारे। तो हम इसको टाइट करते हैं। तो इस तरीके से आप वीडियो injector को असेंबल कर सकते हो। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो ज़रूर बताएं, और किसी टॉपिक पे आपको कोई भी वीडियो बनाना हो तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, हम उसी टॉपिक पे वीडियो बनाएंगे। हमने दोस्तों हमारा जो न्यूटन मीटर सेट कर रही है 53 न्यूटन मीटर पे सेट किया है, तो हम इसको टाइट कर देते हैं। तो आप इस तरीके से पूरा MEASUREMENT करके उसके बाद injector लगाए, उसके बाद injector आपका बिल्कुल ओके रहेगा, चाहे आपका कोई भी मशीन पे injector हो, लोकल मशीन है, बॉश की मशीन है, कोई भी मशीन है, और आपका MEASUREMENT बिल्कुल ओके आ रहा है तो आपका injector बिल्कुल ओके रहेगा और रीडिंग प्रॉपर आएगी। तो हमारा ये injector assemble हो गया है।
तो दोस्तों ये चार्ट दे रखे हैं आपके इस, इस, आप इसके हिसाब से जो एडजस्टमेंट कर सकते हो सिमों की, कौन सी सिम से कौन सा तेल कम ज़्यादा होएगा। तो इस जो लिस्ट है इसमें दे रखा है, देखिए इसमें दे रखा है कौन सी सिम से कितना तेल कम होएगा।